Book के हर लाइन का एक्सप्लेनेशन समझते हुए हम लोग अपने बुक के चौथे chapter I have a dream तक पहुँच चुके हैं। Line by line रीडिंग के इस एक्सपीरियंस में मैं हूँ आपके साथ मलेंद्र और स्वागत करता हूँ आपका twelfth English dot com के इस यूट्यूब चैनल पर। हमेशा की तरह इस बार भी हम लोग हर लाइन को रीडिंग देते हुए आगे बढ़ेंगे और जहाँ कहीं भी कोई भी इंपॉर्टेंट वर्ड आएगा तो उसे समझते हुए भी आगे चलेंगे और अंत में जितने भी संभावित Objective Questions इसमें से पूछे जा सकते हैं उसे देखते हुए चलेंगे। आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी बात मैं आपसे कह दूँ कि अगर आपने पहले पार्ट का वीडियो नहीं देखा है तो उसका Link मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उसे ज़रूर देख लीजिएगा। और अगर आप उसे देख चुके हैं तो फिर देर नहीं करते हैं और चलिए अपने Chapter को आगे समझना शुरू करते हैं। बात आगे बढ़ती है। It is obvious today that America has defaulted on this promissory note insofar as her citizens of colour are concerned. हमेशा की तरह हम लोग इंपॉर्टेंट वर्ड्स को समझने के साथ शुरू करेंगे। इसमें एक शब्द आया हुआ है आपका ऑब्वियस। ऑब्वियस का अर्थ होता है स्वाभाविक तौर पर, यानी कि इस चीज को समझाने की जरूरत नहीं है, इसे कोई भी बहुत आसानी से समझ सकता है। ठीक है। डिफॉल्टेड, डिफॉल्टेड का अर्थ होता है अपनी बात से मुकर जाना, धोखा दे देना। प्रोमिस, प्रॉमिस तो आप सभी लोग जानते हैं, प्रोमिसरी उसी से बना हुआ है, यानी कि जो वादा किया गया था। इन सो फार एज यहाँ पर एक फ्रेज दिया गया है जिसका अर्थ होता है जहाँ तक, और कंसर्न का अर्थ होता है उससे संबंधित होना, जहाँ तक उसके हितों की बात होती है या उसका लेना देना उस चीज से होता है। तो इस लाइन का मतलब समझते हैं। हम लोग अच्छी तरह जान रहे हैं कि हमारे इस Chapter के author Martin Luther King Junior हैं, जो कि एक जगह पर स्पीच दे रहे हैं। कहाँ स्पीच दे रहे हैं? लिंकन मेमोरियल में, वाशिंगटन डीसी में। ये अगस्त उन्नीस सौ तिरसठ की बात है। तो यहाँ पर वो आगे क्या कहना शुरू करते हैं, इट इज ऑब्वियस टुडे, यानी ये स्वाभाविक है, ये कोई भी इस बात को समझ रहा होगा अच्छे से कि अमेरिका जो है उसने डिफॉल्ट किया, उसने धोखा दिया, अपनी बात से मुकर गया, अपने प्रॉमिस से। ठीक है, जहाँ तक उसके रंग भेद की नीति की बात थी, जहाँ तक उसके नागरिकों के रंग के रंग को लेकर के बात हो रही थी और उसके नागरिक उससे जुड़े हुए थे। कौन से प्रॉमिस की बात हो रही थी? वही इमेंसिपेशन प्रोक्लेमेशन, जिस पर अब्राहम लिंकन ने साइन किया था कि अब यहाँ से आगे दास प्रथा को खत्म किया जाएगा और जितने भी लोग हैं, चाहे वो गोरे हों या काले हों, उनके बीच अब कोई भी भेदभाव नहीं होगा। लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है, बल्कि लोगों को अभी भी भेदभाव का सामना करना पड़ रहा है। Instead of honoring this sacred obligation, America has given the Negro people a bad check, which has come back marked insufficient funds. अब यहाँ पर आए हुए कि जो, जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं उनको देख लेते हैं। इंस्टीड ऑफ का अर्थ होता है की जगह पर, ऑनर का अर्थ होता है सम्मान करना, ठीक है, सेक्रेड का अर्थ होता है पवित्र, ऑब्लिगेशन यानी कि उस चीज की जो बाध्यता थी उससे जो जुड़ा हुआ था, और चेक तो आप सभी लोग जानते होंगे जो कि बैंक का चेक मिलता है। इनसफिशिएंट, ये जो शब्द है सफिशिएंट से बना है। सफिशिएंट का अर्थ होता है पर्याप्त, तो इनसफिशिएंट यानी अपर्याप्त। फंड का अर्थ होता है, तो ऐसे हिंदी में भी इसको फंड ही बोलते हैं, यानी कि उस चीज में जो पैसा होता है, ओके, उसे फंड बोला जाता है, उस हिस्से में जो पैसा रखा जाता है। तो यहाँ पर Martin Luther King Junior जो कह रहे हैं वो कहते हैं कि ये जो हमारे पास एक पवित्र तरह की एक बाध्यता थी कि जो हमने इमेंसिपेशन प्रोक्लेमेशन साइन किया कि अब गोरे और काले लोगों के बीच में भेदभाव नहीं होगा, तो अमेरिका के लोगों ने उसका सम्मान करने की बजाय, उसका सम्मान करने की जगह पर ये कुछ इस तरह का हुआ कि अमेरिका के पास जब ये बात पहुँची कि हाँ हम मतलब अब सबका सम्मान करेंगे, अब बराबरी का दर्जा देंगे, तो उन्होंने कुछ इस तरह का किया जैसे कि कोई एक बाउंस चेक हो गया हो, एक खराब चेक हो, और आप किसी को खराब चेक देते हैं और वो वापस लौट आता है, विच हैज कम बैक, जो वापस लौट आया है उस पर यह लिखा हुआ है जो कि मार्क्ड है इनसफिशिएंट फंड्स। इनसफिशिएंट फंड्स का अर्थ हुआ कि इसमें पर्याप्त पैसा नहीं है। इमेजिन कीजिए कि मैं आपको एक चेक देता हूं और आप उस चेक को लेकर के जब बैंक में जाते हैं तो बैंक वाले आपसे कहते हैं कि आपको जो चेक दिया गया है उस अकाउंट में तो पैसे ही नहीं है। यहां पर नीग्रो लोगों के साथ कुछ ऐसा ही हो रहा है, यानी कि उन्हें पेपर पर तो सम्मान दिया जा रहा है, उन्हें पेपर पर बराबरी का हक दिया जा रहा है, उन्हें पेपर पर एक नागरिक के तौर पर जितने भी अधिकार होते हैं वो सारे दिए जा रहे हैं, लेकिन रियलिटी क्या है कि उन्हें हर तरफ से तिरस्कार मिल रहा है। उन्हें ऐसा बताया जा रहा है कि तुम्हारे लिए यहां पर हमारे पास सफिशिएंट फंड्स हैं ही नहीं, हम तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकते। But we refuse to believe that the bank of justice is bankrupt. We refuse to believe that there are insufficient funds in the great vaults of opportunity of the nation. यहां भी कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स आए हुए हैं, जैसे कि पहला शब्द है आपके पास रिफ्यूज। रिफ्यूज का अर्थ होता है मना करना, नकार देना उस चीज को। बिलीव का अर्थ तो आप जानते हैं, विश्वास करना। जस्टिस कहते हैं न्याय को। बैंकरप्ट यानी कि दिवालिया होना, उसके पास कुछ भी ना होना। बिलीव यानी विश्वास करना। इनसफिशिएंट, जस्ट हमने अभी पीछे देखा कि इसका अर्थ होता है अपर्याप्त। और वॉल्ट कहा जाता है खजाना या तिजोरी को, और अपॉर्चुनिटी कहा जाता है अवसर को। तो यहां पर मार्टिन लूथर कहते हैं कि लेकिन हम ये मानने से इनकार करते हैं, हम ये कभी नहीं मानेंगे कि जो न्याय का जो बैंक है हमारा, कि बैंक ऑफ जस्टिस, वो दिवालिया हो चुका है।
हम ये नहीं मान सकते कि हमारे जो समाज में जो न्याय को लेकर के जो हमारी धारणा है, जो मान्यताएं हैं, वो पूरी तरह से दिवालिया हो चुकी है, यानी कि हमें न्याय मिल ही नहीं सकता। और मानने से भी इनकार करते हैं कि हमारे देश में जो एक बहुत बड़ा खजाना है, the great vaults of opportunity है, जो अवसरों का बहुत बड़ा खजाना है, कि उसमें हमारे लिए फंड्स ही नहीं है, यानी कि उसमें हमारे लिए अवसर नहीं हो साथ में काम करने का, साथ में नौकरी पाने का, साथ में सफ़र करने का या साथ में जीने का, आगे बढ़ने का अवसर हमें ना मिल सके। हम इस चीज़ को मानने से इनकार करते हैं। So we have come to cash this cheque, a check that will give us upon demand the riches of freedom and the security of justice. We have also come to this hallowed spot to remind America of the fierce urgency of now. अब यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स आए हुए हैं, जैसे कैश। कैश करने का अर्थ होता है उसको, मतलब पहले पेपर पर था पैसा, अब उसको रकम के रूप में अपने पास लेना। कैश जैसे लोकल लैंग्वेज में आप बोलते हैं, उसको खुला कराना, भंजाना उसको, ठीक है। चेक तो आप जान ही रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पर डिमांड, डिमांड का अर्थ होता है मांग, रिचेस का अर्थ होता है धन संपदा, ओके। ये रिच जो, अ, अमीर लोगों को जो रिच कहा जाता है, ये उसका प्लूरल नहीं है। आगे चल करके जब हम लोग ग्रामर सीखेंगे, जस्ट बुक खत्म होने के बाद ग्रामर शुरू होगा, तो उस समय मैं बता दूंगा कि जो रिच होता है उसका प्लूरल बनाने के लिए हम लोग केवल द लगा देते हैं, तो उसका रिचेस कभी नहीं होता। तो रिचेस जो है वो नाउन है और इसका अर्थ होता है धन संपदा, यानी कि बहुत सारा पैसा। रिचेस ऑफ फ्रीडम, फ्रीडम यानी आजादी, सिक्योरिटी यानी सुरक्षा, जस्टिस, जस्ट अभी हमने इसको देखा था कि न्याय होता है इसका अर्थ। यहां पर एक शब्द और आया हुआ है हैलोड। हैलोड का अर्थ होता है प्रतिष्ठित, यानी कि कोई बहुत ही पुरानी जगह जहां पर कि क-, सारे लोग, अ, उस चीज को पहचानते हो किसी प्रतिष्ठित जगह के तौर पर, किस कोई बहुत बड़ी जगह, जैसे कि इंडिया में लाल किला काफी प्रतिष्ठित जगह। स्पॉट का अर्थ ही होता है जगह। रिमाइंड का अर्थ होता है याद दिलाना, और फियर्स यानी बहुत ही ज्यादा, और अर्जेंसी यानी कि उसकी तत्कालीन जरूरत, आपातकाल को आप कह सकते हैं कि बिल्कुल आपातकालीन जरूरत है, तत्काल, बहुत जल्दी। तो यहां पर मार्टिन लूथर कहने की कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग इसीलिए यहां पर आए कि हमें जो चेक मिला था हमें को उसे कैश कराना है, उसमें जो जो वादे किए गए थे वो हमें चाहिए, और एक ऐसा चेक है ये हमारे पास जो कि हमें बहुत कुछ दे सकता है। That will give us upon demand, जहां पर कि हम जहां पर इच्छा करें, जहां पर भी हम चाहें, डिमांड करें, मांग हो हमारी, वहां पर हमें आजादी की जो संपदा है वो, आजादी की जो क-, बहुत ही बड़ी धन दौलत है वो हमें मिल सके, साथ ही सुरक्षा मिल सके। सुरक्षा शब्द क्यों इस्तेमाल किया जाता है, इसका सिंपल कनेक्शन है। सोशल जब, अ, एक एग्जिस्टेंस की बात आती है तो सुरक्षा बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। जैसे एक छोटे से एग्जांपल के तौर पर अभी महिलाओं की बात करें तो हमारे आसपास जो हमारे, अ, लड़कियां हैं या फिर औरतें हैं, उनकी सिक्योरिटी का बहुत बड़ा एक मुद्दा क्रिएट हुआ होता रहता है आस आने वाले समय में अक्सर ही। इसके पीछे का कारण क्या है कि वो जब बाहर निकल रही हैं तो उनकी सिक्योरिटी बहुत मजबूत नहीं है। अक्सर यही सिक्योरिटी का इशू अभी जेंडर से उठ करके कास्ट पे पहुंच जाता है, कभी-कभी ये धर्म पर भी पहुंच जाता है। कई बार आपने सुना होगा कि इधर हिंदू लोग रहते हैं इसलिए मुस्लिम लोग उधर से जाने से कतराते हैं सिक्योरिटी रीजंस की वजह से। कई बार मुस्लिम लोगों के कम्युनिटी से हिंदू लोग गुजरने से कतराते हैं। कई बार लड़कियां रात में बाहर निकलने से डरती हैं या दिन के समय ही अगर अकेली पड़ जाएं तो उन्हें सफ़र करने में दिक्कत होती है। तो इन सारी चीज़ों को अगर देखें तो हम एक सोशल एग्जिस्टेंस में सिक्योरिटी का ये इशू होता है। साथ ही जस्टिस, जस्टिस यानी न्याय, यानी कि उस चेक में हमें जस्टिस की भी बात की गई है, हमें जस्टिस देने की, हमें न्याय मिलेगा। ऐसा नहीं होगा कि हमारे साथ पक्षपात हो कि जहां पर काले और गोरे का केस है वहां पर गोरे को इंसाफ की मिलने की जगह पर उसका पक्षपात कर दिया गया और उसको, आ, उसके फेवर में कोई फैसला सुना दिया गया। आगे वो कहते हैं कि we have also come to this hallowed spot, हम इसी जगह पर क्यों आए? ये जो लिंकन मेमोरियल पर आने की सबसे बड़ी वजह क्या रही? इसके पीछे का सिंपल कारण था कि अमेरिका के जो लोग हैं, to remind America of the fierce urgency of now, ये वही जगह थी जो उस इंसान से जुड़ी हुई थी जिसने इमेंसिपेशन प्रोक्लेमेशन को साइन किया था, अब्राहम लिंकन से। और हम जान रहे हैं कि ये जो भाषण दिया जा रहा है वो लिंकन मेमोरियल में दिया जा रहा है, यानी कि सीधा कनेक्शन वहां पर अब्राहम लिंकन से दिखाया जा रहा था। और यहां पर बताया जा रहा था कि ये कितना अर्जेंट है और कितना महत्वपूर्ण मसला है पूरे अमेरिका के लिए। This is no time to engage in the luxury of cooling off or to take the tranquilizing drug of gradualism. Now is the time to rise from the dark and desolate valley of segregation to the sunlit path of racial injustice. अब यहां पर जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स आए हुए हैं उनको देखते हैं। जैसे एक शब्द आया हुआ है इंगेज। इंगेज का अर्थ होता है उसमें संलग्न होना, उससे जुड़ जाना, उसमें काम में लग जाना। लग्जरी का अर्थ होता है विलासिता, जो सुख संपदा होती है ना, जो सुख समृद्धि के साथ जो जिंदगी बिताते हैं ऐशो आराम, उसको लग्जरी कहते हैं। कूलिंग ऑफ का अर्थ होता है ठंडा पड़ जाना, सुस्ताना। ट्रैंक्विलाइजिंग का अर्थ होता है जो मदहोश करते। ड्रग ऑफ ग्रेजुअलिज्म, ग्रेजुअलिज्म का अर्थ हुआ लगातार बढ़ना, धीरे धीरे, चलो ठीक है कोई काम हो रहा है वो धीरे धीरे हो रहा है तो ग्रेजुअलिज्म की तरफ चला जाएगा। फिर डार्क मीन्स होता है अंधेरापन, और डेसोलेट का हुआ एकदम बिल्कुल अन, अम, जैसे आपको एकांतवास में डाल दिया गया कुछ इस तरह का। वैली कहते हैं घाटी को। सेग्रीगेशन जिसमें कि आप सबसे अलग हो जाते हैं। और सनलिट पाथ का अर्थ होता है रोशन पाथ, रोशन रास्ता, जहां पर कि सूरज की रोशनी पहुंच रही हो। और रेशियल यानी नस्लीय, जो नस्ल से जुड़ा हुआ हो, और जस्टिस यानी न्याय। आगे यानी कि मार्टिन लूथर कह रहे हैं ये ऐसा समय नहीं है कि हम लोग अब आराम करने के लिए थोड़ा सा रुक जाएं।
लग्जरी ऑफ कूलिंग ऑफ, हम उस विलासिता को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। हम, हम उतनी बड़ी कीमत नहीं चुका सकते कि अब यहाँ से हम रुक जाएं, शांत पड़ जाएं। ना ही हम लोग धीरे-धीरे आगे बढ़ने की एक ट्रैंक्विलाइजिंग ड्रग ले सकते हैं। यानी कि कई बार होता है कि हम लोग कोई काम कर रहे हैं तो चलो ठीक है, धीरे-धीरे चल रहा है ना, हो रहा है ना, उसको करते हुए जाते हैं। यानी कि हम लोग ऐसी स्थिति में भी नहीं है। अब एक ऐसा समय आ गया है कि जहां कि हमें इस अंधेरेपन से, इस अकेलेपन से और ये जो हमें अलग थलग डाल दिया गया है, इसकी घाटी से ऊपर उठना है। और वह कहाँ हमें लेकर के जाए, एक रोशन रास्ते पर, सनलिट पाथ हो। किस चीज का? रेशियल जस्टिस का। रेशियल जस्टिस यानी कि जहां की नस्लीय न्याय हो, नस्ल के आधार पर केवल ये देख करके कि गोरे काले हैं, इसके आधार पर अन्याय जैसी जो फितरत है इस समाज की वो खत्म हो जाए और हमें बराबरी का हिस्सा मिले और हमारे साथ बिल्कुल नाइंसाफी ना होते हुए इंसाफ हो। Now is the time to lift our nation from the quicksands of racial injustice to the solid rock of brotherhood. अब यहां पर जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स आए हुए हैं उसमें एक शब्द है हमारे पास क्विकसैंड्स। क्विकसैंड्स कहा जाता है जो दलदली जगह होता है, जो दलदल होता है। और रेशियल नस्लीय, इनजस्टिस यानी अन्याय, सॉलिड यानी बिल्कुल ठोस चट्टान, और ब्रदर शब्द से निकला है हमारा ब्रदरहुड। ब्रदर यानी भाई और ब्रदरहुड का अर्थ होता है भाईचारा, यानी आपस में मिलकर के रहने की प्रवृत्ति। तो यहां पर मार्टिन लूथर कहने की क्या कोशिश कर रहे हैं कि अब समय आ गया, नाउ इज द टाइम कि हम अपने देश को, अपने राष्ट्र को ऊपर उठाएं। कहां से? ये जो नस्लीय जो नाइंसाफी हो रही है, नस्लीय जो भेदभाव हो रहा है इतना, उसके दलदल से निकाल करके इसको एक भाईचारे के ठोस चट्टान तक लेकर के चले जाएं, जहां पर कि सभी लोग मिल करके रहते हो। आगे वो कह रहे हैं कि it would be fatal for the nation to overlook the urgency of the moment and to underestimate the determination of the Negro. यहां भी कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, जैसे कि पहला शब्द आया हुआ है यहां पर ओवरलुक। ओवरलुक का अर्थ होता है नजरअंदाज करना उस चीज को। यहां एक और शब्द है आपका फेटल। फेटल का अर्थ होता है दुर्भाग्यपूर्ण। अर्जेंसी, अर्जेंसी यानी कि तत्कालीन जरूरत उस चीज की। मोमेंट कहते हैं क्षण को, इस पल, इस समय, इस लम्हे जो हो रहा है उसे मोमेंट कहा जाता है। अंडर एस्टिमेट का अर्थ होता है उसको अंदर, मतलब कि कम अनु, कम आंक लेना किसी चीज को, अंडर एस्टिमेट करना। और डिटर्मिनेशन का अर्थ होता है उसका निश्चय, दृढ़ निश्चय। तो यहाँ पर अब मार्टिन लूथर कह रहे हैं कि अभी का एक ऐसा समय है जिस समय से हम गुजर रहे हैं, जिसको कि अगर ये राष्ट्र नजरअंदाज कर देता है तो ये इसके लिए दुर्भाग्यपूर्ण होगा। अभी का जो समय है, इसकी जो तत्कालीन जरूरत है, अभी के समय की जरूरत है कि नेग्रो लोगों को बराबरी का हक मिले, उनके साथ न्याय हो। तो अगर इस जरूरत को, ये जो अर्जेंसी है, इसको अगर ये पूरा राष्ट्र नजरअंदाज कर देता है तो ये पूरे देश के लिए, पूरे राष्ट्र के लिए दुर्भाग्यपूर्ण होगा। और इसके साथ ही वो नीग्रो का जो डिटर्मिनेशन है इस बराबरी को लेने के लिए, इसके लिए जो संघर्ष कर रहे हैं हम लोग, इसके लिए जो आंदोलन कर रहे हैं, ये सारे चीज़ों को, इसके दृढ़ निश्चय को अगर ये देश अंडर एस्टिमेट कर रहा है, इसको कम करके आंक रहा है कि चलो ठीक है कुछ दिन का प्रोटेस्ट है फिर तो खत्म हो जाएगा, तो ये भी इसके लिए बहुत दुर्भाग्यपूर्ण होने वाला है। This sweltering summer of the Negroes' legitimate discontent will not pass until there is an invigorating autumn of freedom and equality. यहाँ भी कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स आए हुए हैं, जैसे कि स्वेल्टरिंग। स्वेल्टरिंग का अर्थ होता है तपता हुआ, बिल्कुल जलता हुआ, जैसे जेठ वगैरह में गर्मी होती है ना, यहाँ पर एक शब्द इस्तेमाल भी किया गया है समर यानी गर्मी। लेजिटिमेट का अर्थ होता है कानूनी तौर पर, यानी कि जो जायज है उसे ही लेजिट या लेजिटिमेट कहा जाता है। डिसकंटेंट का अर्थ होता है हम उससे असंतुष्ट हैं, ठीक है। कंटेंट का अर्थ होता है संतुष्ट और डिसकंटेंट यानी असंतुष्ट, जिसको संतुष्टि नहीं मिल रही उस चीज से, ठीक है। पास का अर्थ होता है गुजरना उस चीज का, जैसे टाइम को पास करना, टाइम पास करना, समय गुजारना। इनवाइगरेटिंग का अर्थ होता है उसको ऊर्जा देने वाला, उसमें नई एनर्जी डाल देने वाला, जान डाल देने वाला। ऑटम यानी शरद ऋतु, जो बसंत वगैरह के जस्ट पहले वाला टाइम। फ्रीडम यानी आजादी और इक्वालिटी यानी बराबरी। तो मार्टिन लूथर कहने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो तपता हुआ समर है, ये जो तपती हुई गर्मी है हमारे पास, और वो किस चीज की गर्मी? नीग्रो लोगों के बिल्कुल जायज असंतुष्टि की। ये तब तक नहीं गुजरेगी, विल नॉट पास अनटिल, जब तक कि हमारे पास आज़ादी की और बराबरी की एक बिल्कुल, अ, जान डाल देने वाली, हम सभी को ऊर्जा से भर देने वाली एक सर्दियों के तरह बसंत के जैसा एक बिल्कुल ऐसा माहौल नहीं क्रिएट हो जाता। यानी हम गर्मी से, इस तपती गर्मी से एक शरद ऋतु की तरह एकदम बिल्कुल ठंडे, बिल्कुल सामान्य मौसम की तरफ नहीं चले जाते। 1963 is not an end but a beginning. Those who hope that the Negro needed to blow off steam and will now be content will have a rude awakening if the nation returns to business as usual. अब यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, जैसे पहला है बिगनिंग। बिगनिंग का अर्थ होता है शुरुआत, और यहीं पर जो एंड शब्द इस्तेमाल किया गया है इसका अर्थ होता है समाप्त होना। होप का अर्थ होता है उम्मीद, ब्लो ऑफ का होता है उसमें हवा देना, स्टीम यानी कि धुआं, कंटेंट यानी संतुष्ट होना, जस्ट हमने अभी पीछे डिस्कस किया है, रूड यानी कि बिल्कुल ही अजीबो गरीब टाइप का, अवेकनिंग यानी जागना, रिटर्न मतलब वापस होना, और बिजनेस का अर्थ है यहाँ पर काम, और एज यूजुअल यानी हमेशा की तरह। यहाँ पर मार्टिन लूथर कहने की कोशिश कर रहे हैं कि 1963 ये साल जिसमें कि मार्टिन लूथर किंग जूनियर ये भाषण दे रहे हैं, 1963 इज नॉट एन एंड, ये अंत नहीं है बल्कि एक शुरुआत है, बट अ।
बिगनिंग, बिगनिंग यानी शुरुआत। और वो लोग जो कर रहे हैं कि, अ, वो लोग जो कि ऐसा विश्वास रखते थे, ऐसी उम्मीद रखते थे कि नीग्रो लोग जो हैं उनका काम ही है जो ये जो धुएँ से, अ, भाप वाली जो इंजन होती है उसको चलाना, उसमें हवा देते रहना, उसमें ईंधन देते रहना, जो ऐसा मान रहे हैं और जो ये मान रहे हैं कि हाँ कुछ दिन समय की बात है नीग्रो लोग संतुष्ट हो जाएँगे, उन लोगों को बहुत बुरे तरीके की एक जागृति होगी जब ये राष्ट्र जो है दोबारा से हमेशा की तरह अपने काम पर लौटेगा। यानी कि अभी एक ऐसा समय आ चुका है कि ये देश अपने पुराने ढर्रे पे नहीं चल सकता। अगर ये देश अपने पुराने ढर्रे पर चलने की कोशिश करता है तो इसे होश में आना पड़ेगा, और वो जो होश में आने वाला चीज होगा वो बहुत ही रूड अवेकनिंग होगा, वो कठोर टाइप का एक झटका होगा पूरे देश के लिए अगर देश अभी के सिचुएशन को नजरअंदाज करने की कोशिश करता है। Negro is grated his citizenship rights. The whirlwinds of revolt will continue to shake the foundations of our nation until the bright day of justice emerges. यहाँ पर जो वर्ड्स आए हुए हैं जैसे कि सिटीजनशिप, सिटीजनशिप का अर्थ होता है नागरिकता, राइट्स यानी अधिकार। यहाँ एक शब्द आया हुआ है ग्रेट, ग्रेटेड का अर्थ हुआ यहाँ पर बिल्कुल उसको छिन्न भिन्न कर देना, उसको टुकड़े टुकड़े कर देना। ग्रेट करते हैं ना किसी चीज को, कद्दूकस करते हैं जो, उस तरह से इसको छिन्न भिन्न कर देना। वर्लविंड, ये जो चक्रवात है, ये जो तूफान उठा है। रिवोल्ट, रिवोल्ट कहते हैं क्रांति को, ठीक है। कंटिन्यू यानी कि जारी रखना उसको। शेक, शेक का अर्थ होता है हिला कर रख देना। फाउंडेशंस यानी नींव, और ब्राइट का अर्थ होता है उज्जवल, चमकता हुआ, और इमर्ज का अर्थ होता है उभरना, निकलना या कायम होना। तो यहाँ पर मार्टिन लूथर क्या कह रहे हैं कि नीग्रो जो है उनकी जो सिटीजनशिप थी, उनके जो नागरिकता को लेकर के जो अधिकार थे, उनको तो बिल्कुल धज्जियाँ उड़ा करके रख दी गई, उनको वो सारी चीजें मिल नहीं रही हैं। ऐसे में ये जो रिवोल्ट हो रहा है, ये जो अभी जो क्रांति शुरू हुई है, इसका ये जो तूफान है, ये जो बवंडर है, ये इसके नींव को, जो हमारा देश है, हमारा जो राष्ट्र है, इसके नींव को ये तब तक हिलाता रहेगा, तब तक इसको ये झकझोरता रहेगा जब तक कि न्याय का एक सुनहरा दिन, एक ब्राइट डे निकलता नहीं है। हम चाहते हैं कि देश में न्याय को समर्थन देने वाला एक उज्जवल दिन निकले और पूरा देश नीग्रो लोगों को सम्मान दे, उन्हें बराबरी का हक दे। इसी तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं और बिना इसके हम नहीं रुकने वाले हैं। But there is something that I must say to my people who stand on the warm threshold which leads into the palace of justice. In the process of gaining our rightful place, we must not be guilty of wrongful deeds.
यहां पर जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स आए हुए हैं पहले उनको देखते हैं। से का अर्थ तो कहना होता है, वार्म मीन्स बिल्कुल ही गर्म, और थ्रेशोल्ड कहते हैं उसका जो लिमिट होता है, एक ऐसे छोर पर, एक ऐसे मौके पर, एक ऐसा मुकाम है जहां से कि दूसरी कहानी शुरू हो सकती है। लीड का अर्थ होता है उसे ले जाना, पैलेस का अर्थ महल, जस्टिस यानी न्याय, प्रोसेस का अर्थ प्रक्रिया होता है, गेन यानी हासिल करना, राइटफुल जो कि हमारा अधिकार है, प्लेस यानी जगह, गिल्टी का अर्थ होता है दोषी और गुनहगार होना, रॉन्गफुल यानी गलत, डीड कहते हैं काम को। तो यहां वो कहते हैं कि बट देयर इज समथिंग, लेकिन कुछ ऐसा है जो मुझे यहां पर कहना होगा अपने लोगों से। Who stand on the warm threshold, जो बिल्कुल उस छोर पर खड़े हैं, उस रास्ते की तरफ बढ़ रहे हैं जो कि हमें न्याय के महल की ओर लेकर के जाता है। वो कहते हैं कि in the process of gaining our rightful place, जो हमारा अधिकार है उस अधिकार वाले जगह को हासिल करने के लिए हमें ऐसे काम बिल्कुल नहीं करने हैं, रॉन्गफुल डीड्स नहीं करने हैं जिससे कि हम खुद ही गुनहगार बनते चले जाएं। Let us not seek to satisfy our thirst for freedom by drinking from the cup of bitterness and hatred. यहां पर भी कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं हमारे पास, जैसे कि पहला शब्द है हमारे पास सीक। सीक का अर्थ होता है कोशिश करना, उसे हासिल करने की, उस तरफ चलना। सेटिस्फाई यानी संतुष्ट होना। थर्स्ट का अर्थ होता है प्यास, फ्रीडम यानी आजादी, ड्रिंक यानी पीना, और बिटरनेस का अर्थ होता है कड़वाहट, और हेट्रेड यानी नफरत। आगे ये अपने लोगों से कह रहे हैं कि आओ हम सभी ये कोशिश करें कि हमारा ये जो, अ, आज़ादी को लेकर के ये जो हमारी प्यास है, ये जो थर्स्ट है हमारा, इसको संतुष्ट करने के लिए ऐसा ना हो कि हम लोग नफरत की या कड़वाहट की कप से पीने लग जाएं। यानी कि हमें नफरत नहीं लेना, ना ही कड़वाहट को पीना है। हम बिल्कुल प्यार प्रेम के साथ लोगों से मिलेंगे, लोगों के बीच अपनी बात रखेंगे और कहीं पर भी ऐसा कुछ नहीं करेंगे जिससे कि हमारे बीच की नफरत या कड़वाहट और भी बढ़ती चली जाए। We must forever conduct our struggle on the high plane of dignity and discipline. We must not allow our creative protest to degenerate into physical violence. यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं उनमें एक है कि कंडक्ट। कंडक्ट का अर्थ होता है उस चीज को संचालित करना, उस चीज को चलाए रखना, और स्ट्रगल का अर्थ संघर्ष होता है, और प्लेन का अर्थ होता है तल, जमीन, और डिग्निटी का अर्थ होता है इज्जत, मर्यादा, और डिसिप्लिन यानी अनुशासन।
और अनुशासन के साथ यहाँ पर एक अलाउ है, अलाउ का अर्थ होता है अनुमति देना, उस चीज की इजाजत देना। क्रिएटिव, क्रिएटिव शब्द का अर्थ होता है रचनात्मक, और प्रोटेस्ट यानी उसका विरोध करना, उसका बहिष्कार करने की कोशिश करना। और डीजनरेट का अर्थ होता है उसका अवमूल्यन हो जाना, उसका और नीचे आ जाना। जो लेवल है आपका वहां से डीजनरेट हो गए यानी आप और नीचे आ गए। फिजिकल यानी भौतिक, और वायलेंस कहा जाता है हिंसा को। यहाँ वो अपने लोगों से कह रहे हैं कि हमें जो है अपना ये जो संघर्ष है इसे कैसे संचालित करना है, ये हमेशा ही डिग्निटी यानी मर्यादा के साथ, मान मर्यादा, पूरी इज्जत के साथ करें हम, और अनुशासन में रहते हुए करें। हमारा ये जो रचनात्मक विरोध है, प्रतिरोध है हमारा इस सरकार के साथ, इस समाज के साथ, ये कभी भी एक भौतिक हिंसा में ना तब्दील हो जाए। ऐसा हम लोग अक्सर हमारे समाज में देखते हैं कि किसी को किसी से भी अगर मतभेद है, कोई अगर आपकी आइडियोलॉजी से मैच नहीं कर रहा, तो तुरंत किस चीज़ पे उतारू हो जाते हैं, उसे मार दो, उसकी बेइज्जती करो, उसके खिलाफ कुछ लिख दो, उसका चार लोगों के बीच में नाम खराब कर दो, मौका मिले तो उसे पीट दो। यहाँ तक कि भीड़ इतनी उग्र हो जाती है कि मास क्राइम कमिट करती है, ग-, पूरी की पूरी बस्तियों में आग लगा देती है, पूरे के पूरे सोसाइटी को तहस नहस करके रख देती है। इसी को कहते हैं फिजिकल वायलेंस में डीजनरेट हो जाना किसी चीज का। आपको किसी चीज से प्रॉब्लम है तो शांतिपूर्वक अपनी बात रखिए, आप सिस्टम के थ्रू चलिए, बिल्कुल आप प्रोटेस्ट तो कीजिए लेकिन क्रिएटिवली कीजिए। यही बात यहाँ पर वो कह रहे हैं मार्टिन लूथर की, डिग्निटी और डिसिप्लिन को मेंटेन रखते हुए काम करना चाहिए हमें। Again and again we must rise to the majestic heights of meeting physical force with soul force. The marvelous new militancy which has engulfed the Negro community must not lead us to distrust all white people. For many of our white people, for many of our white brothers, as evidenced by their presence here today, have come to realize that their destiny is tied up with our destiny and their freedom is inextricably bound to our freedom. जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं उन्हें देखते हैं। मैजेस्टिक यानी बहुत ही शानदार, हाइट्स यानी ऊंचाइयां, फिजिकल यानी भौतिक, फोर्स यानी बल, सोल यानी आत्मा, और मार्वेलस यानी शानदार। मिलिटेंसी, ये जो लोग होते हैं उग्रवाद जो होते हैं उन्हें मिलिटेंसी कहा जाता है। इनगल्फ का अर्थ होता है उसे समा लेना अपने अंदर, कम्युनिटी यानी समुदाय, और डिस्ट्रस्ट का अर्थ होता है अविश्वास, यानी कि उस पर विश्वास नहीं कर पाना। इसके साथ ही कुछ वर्ड्स हैं जैसे मैनी का अर्थ तो बहुत होता है, ब्रदर्स यानी भाई लोग। यहाँ एक शब्द आया हुआ एविडेंस्ड, ये एविडेंस शब्द से बना है। एविडेंस का अर्थ होता है सबूत, प्रमाण। एविडेंस्ड यानी प्रमाणित करना, यानी उस चीज को साबित करना। प्रेजेंस यानी उपस्थिति, और रियलाइज यानी महसूस करना। डेस्टिनी यानी भाग्य। टाइड अप शब्द है यहाँ पर जिसका अर्थ होता है बंधा होना उस चीज से।
फ्रीडम यानी आज़ादी, इनएक्सट्रिकेबली जो कि अलग ना हो सके, जो बिल्कुल जुड़ा हुआ, बाउंड यानी बंधा हुआ। अब इसके मीनिंग की बात करते हैं। Again and again we must rise to the majestic heights of meeting physical force with the soul force. हर बार हमें क्या करना है कि हमारा ये जो शारीरिक बल है, ये जो फिजिकल फोर्स है, ये जो भौतिक बल है हमारे एक साथ, अ, लोगों के एकजुट होने की, हमारे एक साथ आगे बढ़ने की, ये हमारी आत्मा के बल के साथ मिलना चाहिए। यानी हम आत्मिक रूप से भी बिल्कुल सबल बने रहें, कुछ गलत ना करें, ये उस ऊंचाई तक ऊपर उठना चाहिए। साथ ही यहाँ पर होता क्या है ना कि जब कोई भी कम्युनिटी किसी के खिलाफ लड़ रही होती है तो दो तरह के लोग होते हैं, एक शांतिपूर्वक बात करना चाहते हैं और दूसरे लोग उग्रता के साथ पेश आना चाहते हैं। वो कहते हैं कि नहीं, कुछ भी हो जाए, हमारा भी करना पड़े, हमें चाहिए तो चाहिए। तो यहाँ वो कहते हैं कि ये जो नई मिलिटेंसी जो उभर रही है नीग्रो की में, कम्युनिटी में, यानी कि ये जो उग्रवाद आ रहा है इनके अंदर, जिन्हें कि इनगल्फ कर लिया इस चीज ने, वो अपने अंदर समेटे जा रही है, उन निग्रो कम्युनिटी को ये समझना होगा कि सारे वाइट पीपल, जितने जो सारे के सारे जो गोरे लोग हैं अमेरिका के, उन सभी से हमें नफरत नहीं करनी है। और इसके लिए वो बाकायदा कारण भी देते हैं, for many of our white people, क्योंकि बहुत सारे गोरे लोग जो हैं वो आज के इस, उम, जो सभा है, भाषण की जो सभा है, उसमें आए हुए हैं और उन्होंने उसे साबित किया है कि उन्हें भी ये महसूस होता है कि उनका जो भाग्य है, उनकी जो डेस्टिनी है, वो उन्हीं के साथ बंधी हुई है। यानी काले और गोरे लोग अलग-अलग अगर रास्तों पे चलते हैं तो देश का विकास नहीं हो सकता। इस चीज़ को गोरे लोग भी महसूस कर रहे हैं और वो ये भी मानते हैं कि उनकी आज़ादी खुद की भी वो इनएक्सट्रिकेबली बाउंड है हमारी खुद की आज़ादी से। ये लाइन वो क्यों कह रहे हैं? क्योंकि सीधी सी बात है, अगर आप एक कम्युनिटी को कैद में रखते हो, वो अगर आपके खिलाफ गुस्से में है, वो आप जान रहे हो कि वो आपसे नाखुश है, तो अकेले जब आप रोड पर चल रहे हैं तो आप खुद भी हंड्रेड परसेंट अश्योर्ड नहीं रह सकते कि वो आपको प्रोटेक्ट करेंगे। लेकिन अगर गोरे लोग काले लोगों को, जो नीग्रो लोग थे, उन्हें अगर प्रोटेक्शन देने लग जाएं, उनकी सुरक्षा करने लग जाएं, तो क्या होगा, ये काले लोग भी उनकी सुरक्षा करेंगे। यानी कि व्हाइट ब्रदर्स जो गोरे लोग हैं, इनको भी अगर सचमुच आज़ादी को एंजॉय करना है तो इन्हें नीग्रो लोगों को अपने साथ लेना ही होगा। इसके बाद मार्टिन लूथर कह रहे हैं कि we can not walk alone, यानी हम लोग अकेले आगे नहीं बढ़ सकते। ये गोरे लोगों को भी समझ में आने लग गया है। इस लाइन के बाद हमारे इस बुक में क्वेश्चंस दिए गए हैं, जिसमें कि ट्रू और फॉल्स से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास कि the hopes of the Negro population were fulfilled by the signing of the Emancipation Proclamation. यानी कि जब इमेंसिपेशन प्रोक्लेमेशन साइन हो रहा था, क्या उस समय नीग्रो लोगों की जो उम्मीदें थी, क्या वो उम्मीदें पूरी होने लग रही थी? बिल्कुल सही बात है कि जब ये साइन हो रहा था तो उस समय उनकी उम्मीदें सचमुच जगी थी, सचमुच पूरी हो रही थी। अगले सेंटेंस में यहाँ पूछ-, कहा जा रहा है कि The condition of the Negroes was appalling. Appalling condition में जी रहे थे, यानी बहुत ही दयनीय स्थिति थी, बिल्कुल ट्रू है। Bank of Justice is bankrupt, क्या जो बैंक ऑफ जस्टिस है वो दिवालिया हो चुका है? क्या जो न्याय का जो बैंक है वो दिवालिया था? नहीं, बिल्कुल नहीं। मार्टिन लूथर कहते हैं कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, तो ये फॉल्स है। The author prefers racial discrimination, क्या ये जो मार्टिन लूथर हैं वो नस्लीय भेदभाव को बढ़ावा देते हैं, वो उसको प्रीफर करते हैं क्या? बिल्कुल नहीं करते, वो उसको तो खत्म करने के लिए ही सारा आंदोलन चला रहे हैं, तो ये लाइन भी फॉल्स हो गया हमारा। अगला है सेंटेंस की the nation could overlook Negro problems, क्या ये जो राष्ट्र है वो नीग्रो के प्रॉब्लम्स को नजरअंदाज करके आगे बढ़ सकता है? यहाँ पर वो जो मार्टिन लूथर हैं वो चेतावनी दे रहे हैं देश को कि अगर आप अंदाज करते हैं तो ये देश के लिए दुर्भाग्यपूर्ण होगा, तो ये भी हमारा रॉन्ग हो गया। इसके बाद के सेंटेंस में कहा जा रहा है कि अमेरिका के जो नीग्रो लोग थे उनके पास जो सिटीजनशिप के राइट्स हैं वो थे? बिल्कुल नहीं थे, इसी के लिए तो वो लोग लड़ रहे थे, वो संघर्ष कर रहे थे। The author hates the white Americans, क्या मार्टिन लूथर गोरे अमेरिकियों से नफरत करते थे? बिल्कुल नहीं करते थे, ये भी फॉल्स हो गया। He advocates non violent struggle, यानी कि वो हमेशा ही अहिंसात्मक संघर्ष का समर्थन करते थे। क्या ये सही है? बिल्कुल सही है, क्योंकि वो खुद भी महात्मा गांधी के बहुत बड़े, अ, प्रशंसक में से थे, वो उनसे इन्फ्लुएंस्ड थे, प्रभावित थे, और वो अहिंसात्मक जो संघर्ष है उसको वो अप्रिशिएट करते थे। ये जो सारे ट्रू फॉल्स हैं, ये सारे के सारे, अ, क्वेश्चंस का जो सॉल्यूशन है वो आपके होमवर्क PDF Notes में दिया गया है, आप उसे डिस्क्रिप्शन में से डाउनलोड कर सकते हैं, आपका पूरा होमवर्क PDF Notes वहां दिया गया है। अब आगे बढ़ते हैं और जो Objective Questions इतनी दूर में से पूछे जा सकते हैं उन्हें देख लेते हैं एक बार। एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि America had given dash people a bad cheque, America ने किन लोगों को जो एक खराब चेक था वो दिया था? तो यहाँ पर आपको नीग्रो, यानी कि नीग्रो लोगों को उसने खराब चेक दिया था। The cheque had come back marked dash funds, उस पर क्या लिखा हुआ था और उसके साथ वो चेक वापस आया था? Insufficient funds. Martin Luther refuses to believe that the bank of dash is bankrupt. Martin Luther क्या मानने से मना कर देते हैं कि कौन सा बैंक जो है वो दिवालिया नहीं हो सकता? बैंक ऑफ जस्टिस यानी इंसाफ का, न्याय का जो बैंक है वो दिवालिया नहीं हो सकता है। Martin Luther says to his man that it is no time to engage in the luxury of, वो मार्टिन लूथर जो है वो अपने लोगों से किस चीज के बारे में कहते हैं कि ये अभी किस चीज में लिप्त होने का, कौन से विलासिता में लिप्त होने का समय नहीं है। तो यहाँ पर कूलिंग ऑफ होना चाहिए क्योंकि हमने अभी जस्ट पढ़ा था। It would be dash for the nation to overlook the urgency of the moment. यहाँ पर क्या आना चाहिए कि इस समय की, इस, ये जो मोमेंट है, ये जो लम्हा है, इसके तत्कालीनता को, यानी कि इसकी जो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, उसको अगर ये देश नज़रअंदाज करता है तो ये देश के लिए दुर्भाग्यपूर्ण होगा। इसके लिए यहाँ पर फैटल आना चाहिए। अगला एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि Martin Luther says that dash is not an end but a beginning. कहां पर वो कहते हैं कि ये एक अंत नहीं है बल्कि एक शुरुआत है। वहां पर उन्होंने कहा था कि 1963 is not an end but a beginning. In the process of gaining our rightful places we must not be guilty of what deeds. यानी कि हमें जो हमारा अधिकार है, उन जो हमारा अधिकार होना चाहिए जहां पर होने का, उसे हासिल करने के प्रोसेस में, उसे हासिल करने की प्रक्रिया में हमें किस चीज का गुनहगार नहीं होना है। रॉन्गफुल डीड्स, जो गलत काम होते हैं उन्हें करने का गुनहगार नहीं होना है। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में इसी पार्ट के 18वें पैराग्राफ तक की रीडिंग के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और कुछ नया सीखते हुए एक शानदार दिन बिताइए। वीडियो में लास्ट तक साथ बने रहने के लिए बहुत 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 शुक्रिया।